हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका अपने ही यूट्यूब चैनल learning cafe में। आज के वीडियो में बीपीएससी 67वीं Khan Sir का सेट 11 शुरू करेंगे। सेट 10 तक का वीडियो चैनल पर अपलोड है, लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूँ या प्लेलिस्ट में जाके आप वो वीडियो सब देख लीजिएगा। इससे पहले चैनल पर Rukmini, Edu Teria, doctor Ranjeet Singh sir, doctor Rajnish Kumar sir, इन सब के द्वारा जो Practice Set निकाला गया था वो हमने कंप्लीट करा दिया है। प्लेलिस्ट का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूँ या प्लेलिस्ट में जाके आप वो वीडियो सब देख सकते हैं। तो आप लोग जाइए, Practice Set लगाइए और अपना स्कोर कमेंट सेक्शन में बताइए। तो चलिए Khan Sir का सेट 11 शुरू कर लेते हैं। हमारा पहला क्वेश्चन है, बिहार के समाचार पत्रों में प्रकाशित होने वाला पहला समाचार पत्र कौन सा है? अमृत बाजार पत्रिका, ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा। बिहार के समाचार पत्रों में पहला प्रकाशित समाचार पत्र अमृत बाजार पत्रिका है। यह बंगला भाषा का एक प्रमुख भारतीय समाचार पत्र है। इसकी गिनती भारत के सबसे पुराने अखबारों में होती है। यह पहली बार 20 फरवरी 1868 को प्रकाशित हुआ था। इसकी स्थापना दो भाइयों शिशिर घोष और मोतीलाल घोष ने की थी। तो ऑप्शन ए हो जाएगा अमृत बाजार पत्रिका। नेक्स्ट क्वेश्चन, बोध गया में मगध विश्वविद्यालय की स्थापना कब हुई थी? उन्नीस सौ बासठ ईस्वी में, ऑप्शन सी हो जाएगा। यह विश्वविद्यालय बोधगया में स्थित है, जो गया जिला मुख्यालय से लगभग 12 किलोमीटर दूर है। मगध विश्वविद्यालय की स्थापना उन्नीस सौ बासठ में शिक्षाविद और पूर्व मुख्यमंत्री सत्येंद्र नारायण सिन्हा ने की थी। बिहार के भिखारी ठाकुर किस क्षेत्र में प्रसिद्ध थे? नाटककार के क्षेत्र में, ऑप्शन बी हो जाएगा। वह भोजपुरी गीतों और नाटकों की रचना और अपने सामाजिक कार्यों के लिए प्रसिद्ध हैं। वे एक महान लेखक कलाकार थे जिन्हें भोजपुरी का शेक्सपियर कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर 4, बिहार में ग्रामीण क्षेत्रों में स्वच्छता में सुधार के लिए निम्नलिखित में से कौन सी महत्वपूर्ण योजना चलाई जा रही है? लोहिया योजना, ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा, लोहिया योजना। अगला क्वेश्चन, मधेपुरा लोकोमोटिव फैक्ट्री में बने भारत के सबसे शक्तिशाली इलेक्ट्रिक लोकोमोटिव इंजन की क्षमता है बारह हजार H P, option D right answer हो जाएगा, बारह हजार हॉर्स पावर। बिहार भारत में एक अलग प्रांत कब बना? तो बिहार जो है भारत में एक अलग प्रांत 1912 ईस्वी में बना, ऑप्शन सी राइट आंसर हो जाएगा। 1912 में बंगाल का विभाजन के फलस्वरूप बिहार नाम का राज्य अस्तित्व में आया। 1935 में उड़ीसा इससे अलग कर दिया गया। गांधी जी को चंपारण में किसने आमंत्रित किया था? Rajkumar Shukla, option B right answer हो जाएगा। 1917 में गांधी जी राजकुमार शुक्ल के अनुरोध पर चंपारण गए थे। 1917 में चंपारण के राजकुमार शुक्ल ने चंपारण किसान आंदोलन का नेतृत्व गांधी जी को सौंपने के लिए उनसे लखनऊ में मुलाकात की एवं उन्हें चंपारण आने के लिए आमंत्रित किया।
बिहार सोशलिस्ट पार्टी का गठन कब हुआ था? 1931 ईस्वी में। जयप्रकाश नारायण, फूलन प्रसाद वर्मा एवं कुछ अन्य लोगों ने मिलकर जुलाई 1931 में बिहार में समाजवादी पार्टी की स्थापना की। एक रेलगाड़ी, ये देखिए मैथमेटिक्स का क्वेश्चन है, तो इसका मैं राइट आंसर बता देता हूँ, आप वीडियो को रोक करके आराम से सॉल्व कीजिए और सही उत्तर मिला लीजिए। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा 90 किलोमीटर प्रति घंटा। या डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का लिंक है, टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन करके आप इस पीडीएफ को डाउनलोड कीजिए। उसके बाद मैथमेटिक्स का जितना क्वेश्चन है आराम से सॉल्व कीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, तीन व्यक्ति, ये भी मैथमेटिक्स का क्वेश्चन है, तो इसका भी राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा 2 दिन। इसका राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा 31। नेक्स्ट क्वेश्चन, तो इसका राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा 400 रुपया। टोक्यो पैरालंपिक खेलों का आयोजन निम्नलिखित में से कब से कब तक हुआ? 24 अगस्त से 5 सितंबर 2021 तक। पूर्वी भारत का पहला आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस सेंटर बिहार के किस जिले में खोलने की मंजूरी दी गई है? पटना जिले में। बिहार राज्य में प्रति लाख आबादी पर कितनी किलोमीटर सड़क है? 135.02 किलोमीटर। बिहार किस राज्य के लैंड रिवेन्यू कोड मॉडल को अपनाएगा? मध्य प्रदेश के। बिहार में फसल सघनता है 1.43%। बिहार में गंगा नदी का प्रवेश किस मैदान से होता है? चौसा का मैदान से। ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा। चौसा का मैदान बिहार के बक्सर जिले में है। बिहार में गंगा का प्रवेश चौसा के मैदान से ही होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सी बिहार राज्य की भौगोलिक स्थिति है? 24 डिग्री 20 मिनट 10 सेकेंड से 27 डिग्री 31 मिनट 15 सेकेंड उत्तरी अक्षांश तथा 83 डिग्री 19 मिनट 50 सेकेंड से 88 डिग्री 17 मिनट 40 सेकेंड पूर्वी देशांतर के बीच। ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, संयुक्त सैन्य अभ्यास एक्स डेजर्ट नाइट 21 निम्नलिखित में से किन किन देशों के मध्य हुआ है? तो भारतीय वायुसेना और फ्रांसीसी वायु और अंतरिक्ष बल राजस्थान के जोधपुर में एक द्विपक्षीय वायु अभ्यास एक्स डेजर्ट नाइट 21 का आयोजन हुआ। तो भारतीय और फ्रांसीसी के बीच, तो ऑप्शन ई इसका राइट आंसर हो जाएगा, इनमें कोई नहीं। हावड़ा कालका मेल ट्रेन का नाम बदलकर निम्नलिखित में से क्या रखा गया है? नेताजी एक्सप्रेस।
बाइडन अमेरिका के निम्नलिखित में से कौन से राष्ट्रपति बने हैं? जो बाइडन ने अमेरिका के छियालीसवें राष्ट्रपति पद की शपथ ली है, तो ऑप्शन ई राइट आंसर हो जाएगा, इनमें कोई नहीं। वर्ष 2021 में नीति आयोग ने दूसरा भारत नवाचार सूचकांक जारी किया है। इसमें बड़े राज्यों में पहले स्थान पर निम्नलिखित में से कौन सा राज्य है? कर्नाटक। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर 24, गणतंत्र दिवस समारोह 2021 की परेड में शामिल होने वाली पहली महिला फाइटर पायलट निम्नलिखित में से कौन बनी है? भावना कांत। महाराष्ट्र सरकार ने गोरेवाड़ा चिड़ियाघर का नाम बदलकर निम्नलिखित में से किसके नाम पर रखा है? बाल ठाकरे के नाम पर। महाराष्ट्र सरकार ने नागपुर स्थित गोरेवाड़ा अंतर्राष्ट्रीय चिड़ियाघर का नाम बदलकर बाला साहेब ठाकरे गोरेवाड़ा अंतर्राष्ट्रीय प्राणी उद्यान कर दिया है। यह प्राणी उद्यान लगभग 2000 हेक्टेयर वन भूमि पर फैला है। प्रधानमंत्री वाणी योजना का संबंध है सार्वजनिक स्थलों पर वाईफाई की उपलब्धता से। जनवरी 2021 में आयोजित डब्ल्यू एच ओ के कार्यकारी बोर्ड के 148वें सत्र का अध्यक्ष निम्नलिखित में से कौन बना है? केंद्रीय स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्री डॉक्टर हर्षवर्धन ने वीडियो कॉन्फ्रेंस के माध्यम से डब्ल्यू एच ओ कार्यकारी बोर्ड के 148वें सत्र की डिजिटल रूप से अध्यक्षता की। तो ऑप्शन ई राइट आंसर हो जाएगा, इनमें कोई नहीं, क्योंकि डॉक्टर हर्षवर्धन ने की। डब्ल्यू एच ओ का मुख्यालय जिनेवा स्विट्जरलैंड में है। डब्ल्यू एच ओ के महानिदेशक टेड्रोस अधानोम हैं। भारत के पहले कोविड नाइन्टीन वैक्सीन प्राप्तकर्ता निम्नलिखित में से कौन बने हैं? मनीष कुमार। भारत सरकार के निम्नलिखित में से किस मंत्रालय ने सक्षम अभियान शुरू किया है? पेट्रोलियम और प्राकृतिक गैस मंत्रालय ने हरित और स्वच्छ ऊर्जा के बारे में जागरूकता फैलाने के लिए एक महीने तक चलने वाले सक्षम नामक जन जागरूकता अभियान की शुरुआत की है। ऑप्शन ई राइट आंसर हो जाएगा, इनमें कोई नहीं। गणतंत्र दिवस समारोह 2021 का मुख्य अतिथि निम्नलिखित में से कौन था? कोरोना महामारी की वजह से 2021 गणतंत्र दिवस पर मुख्य अतिथि नहीं आए थे, ऐसा जो है 50 सालों में पहली बार हुआ, तो ऑप्शन ई राइट आंसर हो जाएगा। 15 जनवरी 2021 को प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना का निम्नलिखित में से कौन से चरण की शुरुआत हुई? तीसरे चरण की। दो बार महाभियोग लगने वाले पहले अमेरिकी राष्ट्रपति निम्नलिखित में से कौन बने हैं? Donald Trump. Option B right answer हो जाएगा, डोनाल्ड ट्रंप। भारत के पहले फायर पार्क का उद्घाटन निम्नलिखित में से कहाँ पर हुआ है? भारत के पहले फायर पार्क का उद्घाटन भुवनेश्वर में हुआ है, तो ऑप्शन ई राइट आंसर हो जाएगा, इनमें कोई नहीं।
केंद्रीय बजट 2021 को पहली बार पेपरलेस बजट के रूप में निम्नलिखित में से किसने प्रस्तुत किया है? Nirmala Sitharaman. Cherry blossom festival का आयोजन वर्चुअली निम्नलिखित में से कहाँ पर हुआ है? मणिपुर में। हेनले पासपोर्ट इंडेक्स 2021 में पहले स्थान पर निम्नलिखित में से कौन से देश का पासपोर्ट है? तो हेनले पासपोर्ट इंडेक्स 2021 में पहले स्थान पर जापान का पासपोर्ट है। ऑप्शन ई सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, शीर्षक मुद्रास्फीति टोकरी में सभी वस्तुओं के मूल्य में परिवर्तन को संदर्भित करती है। शीर्षक मुद्रास्फीति का मापन किस आधार पर किया जाता है? सामूहिक उपभोक्ता मूल्य सूचकांक के आधार पर। खादी एवं ग्रामोद्योग आयोग द्वारा विकसित खादी प्राकृतिक पेंट को निम्नलिखित में से किसने लॉन्च किया है? नितिन गडकरी ने। सी विगिल 21 का आयोजन हुआ है, यह निम्नलिखित में से क्या है? तो तटीय रक्षा अभ्यास है। ऑप्शन सी राइट आंसर हो जाएगा, तटीय रक्षा अभ्यास। सड़क परिवहन मंत्रालय द्वारा पहली बार सड़क सुरक्षा माह 2021 में निम्नलिखित में से कब मनाया है? तो ये जो पहली बार 18 जनवरी से 17 फरवरी तक। नेक्स्ट क्वेश्चन, कुम्हरार के समीप स्थित मौर्य राजप्रसाद के अवशेष की खोज का श्रेय किसे दिया जाता है? स्पूनर को दिया जाता है। विश्व हिंदी दिवस कब मनाया गया है? 10 जनवरी को। हिंदी भाषा के विश्व स्तर पर प्रचार प्रसार और बढ़ावा देने के लिए वर्ष 2006 से हर साल 10 जनवरी को विश्व हिंदी दिवस मनाया जाता है। पहला विश्व हिंदी दिवस मनाए जाने की शुरुआत 10 जनवरी 2006 को पूर्व प्रधानमंत्री डॉक्टर मनमोहन सिंह द्वारा की गई, जबकि राष्ट्रीय हिंदी दिवस हर साल 14 सितंबर को मनाया जाता है। इसी दिन उनचास उन्नीस सौ उनचास में संविधान सभा ने हिंदी देवनागरी लिपि को संघ की आधिकारिक भाषा के रूप में अपनाया था। मेगस्थनीज ने अपनी पुस्तक इंडिका में पटना को किस नाम से संबोधित किया है? पटना को पोलीबोथरा के नाम से संबोधित किया है। पुरुषों के टेस्ट मैच में पहली बार महिला अंपायर निम्नलिखित में से कौन बनी है? क्लेयर प्लोस्क। भारतीय वायुसेना व निम्नलिखित में से किस देश की वायुसेना के बीच जोधपुर में एक्स डिजर्ट नाइट 21 वायु अभ्यास हुआ है? भारतीय वायुसेना और फ्रांसीसी वायुसेना के बीच जोधपुर में एक्स डिजर्ट नाइट 21 वायु अभ्यास हुआ है। तो ऑप्शन ई राइट आंसर हो जाएगा, इनमें कोई नहीं, भारतीय और फ्रांसीसी के बीच। Khelo India ice hockey tournament का आयोजन निम्नलिखित में से कहां पर हुआ है? कारगिल में। विश्व की most valuable two wheeler company निम्नलिखित में से कौन बनी है? बजाज।
निम्नलिखित में से कौन सा सुमेलित है? तो यहाँ पर आपको सही कथन को चुनना है। ऑप्शन ए देखिए, लौरिया अरेराज पूर्वी चंपारण, तो ये सही है। लौरिया नंदनगढ़ पश्चिम चंपारण, ये भी सही है। केसरिया सारण, तो ये गलत है। केसरिया सारण जो है गलत है क्योंकि केसरिया स्तूप एक बौद्ध स्तूप है जो पूर्वी चंपारण में है। इसके बाद रामपुरवा पूर्वी चंपारण, तो ये सही है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन ई हो जाएगा, एक से अधिक। वर्ष 2021 में रेलवे के नए चेयरमैन और सीईओ निम्नलिखित में से कौन बने हैं? दिसंबर 2021 में विनय कुमार त्रिपाठी को बोर्ड का अध्यक्ष और मुख्य कार्यकारी अधिकारी सीईओ नियुक्त किया है। तो ऑप्शन ई राइट आंसर हो जाएगा, इनमें कोई नहीं। राष्ट्रीय पर्यावरण अभियांत्रिकी अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है? नागपुर में स्थित है। निम्नलिखित में से कौन सुमेलित नहीं है? तो आपको गलत कथन को चुनना है। तो पहला देखिए, भारतीय वन्य संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ बहत्तर, तो ये सही है। पर्यावरण संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ छियासी, ये भी सही है। जनजातीय एवं अन्य पारंपरिक निवासियों के वन अधिकारों को मान्यता अधिनियम उन्नीस सौ छियानवे, तो ये गलत है क्योंकि 2006 में हुआ था। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। निम्नलिखित में से मनुष्य के शरीर में कौन सा तत्व सबसे अधिक पाया जाता है? सबसे ज़्यादा ऑक्सीजन पाया जाता है। ऑक्सीजन पैंसठ प्रतिशत, कार्बन अठारह प्रतिशत, हाइड्रोजन बीस प्रतिशत, नाइट्रोजन तीन प्रतिशत पाया जाता है। गया के समीप बराबर की पहाड़ियों में सुदामा गुफा का निर्माण किसने करवाया था? अशोक महान ने करवाया था। भूमि सुधारों में काश्तकारी सुधार के अंतर्गत निम्नलिखित कार्य नहीं किया गया है। तो लगान का नियमन ये जो है ये कार्य किया गया है। काश्तकारी सुधार के अंतर्गत तीन कार्य किए गए हैं, जिसमें लगान का नियमन, इसके बाद बटाईदारों के हितों की रक्षा, इसके बाद जो है काश्तकारों को स्वामित्व का अधिकार, लेकिन क्या नहीं किया है तो ये भूमि की चकबंदी ये नहीं किया गया है। और आपसे पूछा जा रहा है कि क्या नहीं किया गया है, तो इसका राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। यदि आप अपने बैंक के मांग जमा खाते से एक लाख रुपए की नकद राशि निकालते हैं तो अर्थव्यवस्था में तत्कालिक रूप से मुद्रा की समग्र पूर्ति पर इसका क्या प्रभाव पड़ेगा? मुद्रा की समग्र पूर्ति अपरिवर्तित रहेगी। वर्ष 2021 में नीति आयोग के बहुआयामी गरीबी सूचकांक के अनुसार बिहार की कितनी प्रतिशत जनसंख्या गरीब है? इक्यावन पॉइंट नौ एक प्रतिशत। वर्ष 2021 में फॉरेक्स रिजर्व के मामले में भारत ने किस देश को पीछे छोड़ते हुए विश्व की चौथी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था बना? रूस को पीछे छोड़ते हुए।
यहाँ पर देखिए मिलान करने वाला है, तो चलिए इसको मिलान कर लेते हैं। तो 1955 में जो है सबसे पहले ये देखिए भारतीय निर्यात आयात बैंक, तो भारतीय निर्यात आयात बैंक जो है उन्नीस सौ बिरासी। इसके बाद भारतीय औद्योगिक विकास बैंक उन्नीस सौ चौंसठ होगा। भारतीय औद्योगिक ऋण और निवेश निगम ये 1955, औद्योगिक और वित्तीय पुनर्निर्माण बोर्ड उन्नीस सौ सत्तासी में इसकी स्थापना। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। राजगृह के समीप मज्जिम पावी में किस शासक के यहाँ महावीर को निर्वाण प्राप्त हुआ था? हस्तीपाल के यहाँ, ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा। हस्तीपाल के यहाँ। पावापुरी या मज्जी पावा बिहार के नालंदा जिले में स्थित जैनियों के लिए एक पवित्र स्थल है। अजातशत्रु के शासनकाल के दौरान राजा हस्तीपाल पावापुरी के राजा थे। वह भगवान महावीर जब भगवान महावीर पावापुरी आए तो वे राजा हस्तीपाल के राजकक्ष में रहे और उनके निर्वाण को प्राप्त किया। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से भारत का कौन सा व्यापारिक बैंक विश्व के शीर्ष 100 बैंकों में शामिल है? भारतीय स्टेट बैंक। दीनदयाल उपाध्याय ग्राम ज्योति योजना का एक उद्देश्य नहीं है, तो इसका जो एक उद्देश्य नहीं है तो ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा। यह योजना मार्च 2019 तक सार्वभौमिक घरेलू विद्युतीकरण प्राप्त करने के लिए शुरू की गई थी, तो ये इसका जो है योजना नहीं है, तो ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। बिहार पंचायत राज अधिनियम में ग्राम पंचायत की अवधि पाँच वर्षों की निर्धारित है। इसकी गणना पंचायत की पहली बैठक की तिथि से की जाती है। निम्नलिखित में से कौन सी गुप्तकालीन रचना है? तो निम्नलिखित में से आपसे पूछा जा रहा है कि कौन सी जो है गुप्तकालीन रचना है, तो महाबोधि मंदिर परिसर भगवान बुद्ध के जीवन से संबंधित चार पवित्र स्थलों में से एक है। इसके बाद मनियार मठ बेलनाकार ईंटों से बना है और गुप्त काल का अद्भुत नमूना है, तो ऑप्शन ई इसका राइट आंसर हो जाएगा। ग्राम पंचायत में नियुक्त सरकारी कर्मचारी कौन होता है? ग्राम पंचायत अधिकारी। किसी राज्य में विधान परिषद की संरचना अथवा विघटन किया जा सकता है उस राज्य की विधानसभा द्वारा, तो इसका जो राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। संविधान की धारा 108 और 171 के अंतर्गत गठित बिहार विधान परिषद में 75 सदस्य हैं। यह राज्य विधानमंडल का उच्च सदन है। किसी राज्य की विधान परिषद की संरचना अथवा विघटन का कार्य उस राज्य की विधानमंडल द्वारा किया जाता है। राज्यसभा को लोकसभा के समान शक्तियां किस क्षेत्र में है? संविधान में संशोधन करने के विषय में।
संसद सदस्य स्थानीय क्षेत्र विकास योजना के अंतर्गत निधियों के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन से सही है? पहला देखिए, M P L A D S निधियाँ टिकाऊ परिसंपत्तियों जैसे स्वास्थ्य, शिक्षा आदि की भौतिक आधारभूत संरचनाओं के निर्माण में ही प्रयुक्त हो सकती है, तो ये सही है। प्रत्येक सांसद की निधि का एक निश्चित अंश अनुसूचित जाति या जनजाति जनसंख्या के लाभार्थ प्रयुक्त होना आवश्यक है, ये भी सही है। M P L A D S निधियाँ वार्षिक आधार पर स्वीकृत की जाती है और अप्रयुक्त निधि को अगले वर्ष के लिए अग्रेषित नहीं किया जा सकता, तो ये जो है गलत है। कार्यान्वित हो रहे सभी कार्यों में से कम से कम 10% कार्यों का जिला प्राधिकारी द्वारा प्रतिवर्ष निरीक्षण अनिवार्य है, तो ये सही है। तो ऑप्शन ई इसका राइट आंसर हो जाएगा, एक दो चार सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, केंद्रीय सूचना आयोग के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? तो यहाँ पर जो है आपको सही कथन को चुनना है। तो केंद्रीय सूचना आयोग मुख्य सूचना आयोग भारत में उन व्यक्तियों से प्राप्त शिकायतों पर कार्रवाई करने के लिए अधिकृत निकाय है जो किसी अधिकारी की नियुक्ति नहीं होने के कारण केंद्रीय या राज्य लोक सूचना अधिकारी को सूचना के अनुरोध प्रस्तुत करने में असमर्थ रहे हैं या संबंधित अधिकारी ने सूचना का अधिकार अधिनियम के तहत आवेदन पर विचार करने से इनकार कर दिया है। केंद्रीय सूचना आयोग एक संवैधानिक निकाय नहीं है, तो ऑप्शन ई इसका राइट आंसर हो जाएगा। गुप्त काल में निर्मित अजगैबीनाथ मंदिर कहाँ स्थित है? तो सुल्तानगंज में स्थित है। भागलपुर के समीप कहल गांव में स्थित गुफा की, की गुफा जो है किस शासनकाल में निर्मित की गई थी? तो गुप्त शासनकाल में निर्मित की गई थी। राज्य लोक सेवा आयोग के सदस्यों की नियुक्ति और कार्यकाल का संबंध किस अनुच्छेद से है? अनुच्छेद 316 से। भारतीय संविधान में व्हिप के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? तो व्हिप एक राजनीतिक दल का एक अधिकारी होता है जो विधानसभा या संसद के सदन के अंदर पार्टी के प्रवर्तक के रूप में कार्य करता है। पार्टियां व्हिप जारी करने के लिए सदन के अपने सदस्यों में से एक वरिष्ठ सदस्य की को नियुक्ति करती है। इस सदस्य को मुख्य व्हिप कहा जाता है और अतिरिक्त व्हिप द्वारा उसकी सहायता की जाती है। इसका भारतीय संविधान में उल्लेख नहीं किया गया है और यह एक संसदीय सम्मेलन पर आधारित है। तो ऑप्शन ई इसका राइट आंसर हो जाएगा।
तेलियागढ़ी की लड़ाई में इल्तुतमिश ने किसको पराजित किया था? हिमामुद्दीन इवाजा को। दसवंत, बसावन, महेश, लाल मुकुंद एवं सावलदास आदि संबंधित है। तो ये चित्रकला से संबंधित है। दसवंत, बसावन, महेश, लाल मुकुंद और सावलदास चित्रकला से संबंधित है। इन सभी चित्रकारों के नाम आईने अकबरी में भी मिलते हैं। अकबर ने अपने काल में चित्रकारी के लिए अलग विभाग खोला था। निम्नलिखित युग्मों में सही का चुनाव करें। पहला देखिए, जजिया कर गैर मुस्लिमों से लिया जाने वाला भू राजस्व, तो ये गलत है। ये जो है गैर मुस्लिमों से लिया जाने वाला कर था। खराज इस्लाम की सैनिक सेवा के बदले गैर मुस्लिमों से लिया जाने वाला कर, तो ये भी गलत है। उर्स मुस्लिमों से लिया जाने वाला कर, तो ये जो है सही है। उर्स जो है मुस्लिमों से लिया जाने वाला कर था। खुम्स उलेमाओं पर कर, तो ये भी गलत है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, केवल तीन। नेक्स्ट क्वेश्चन, अष्टाध्याय किसकी रचना है? तो पाणिनि की रचना है। अष्टाध्याय के लेखक पाणिनि का काल 500 बीसी के आसपास माना जाता है। पतंजलि ने पाणिनि के अष्टाध्याय पर भाष्य लिखा था। पतंजलि पुष्यमित्र शुंग के पुरोहित थे। उन्होंने अश्वमेध यज्ञ भी कराया था। बिहार में मुस्लिम प्रभुत्व की स्थापना का वास्तविक श्रेय किसको दिया जाता है? बख्तियार खिलजी को। बिहार के निम्नलिखित जिलों में से कौन सा जिला नेपाल के साथ सीमा नहीं बनाता है? कटिहार। बिहार के सात जिले किशनगंज, अररिया, सुपौल, मधुबनी, सीतामढ़ी, पूर्वी चंपारण और पश्चिमी चंपारण नेपाल के साथ अंतर्राष्ट्रीय सीमा साझा करते हैं। कटिहार की सीमा झारखंड से लगती है, ना कि नेपाल से। वह कौन सी नदी है जो सारण और वैशाली जिलों की सीमा बनाती हुई गंगा से सोनपुर में मिलती है? गंडक नदी। इल्तुतमिश ने किसको बिहार में दिल्ली का प्रथम प्रतिनिधि नियुक्त किया था? मलिक अलाउद्दीन जानी को। वोल्गा नदी गिरती है कैस्पियन सागर में। नागरहोल राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित है? कर्नाटक में। कर्नाटक में स्थित नागरहोल अपने वन्य जीव अभयारण्य के लिए विश्व भर में प्रसिद्ध है। यह उन कुछ जगहों में से एक है जहां एशियाई हाथी पाए जाते हैं। डोडा बेट्टा चोटी स्थित है नीलगिरी पहाड़ियों में। यहाँ पर मिलान करने वाला है जैवमंडल और कहाँ स्थित है, तो चलिए इसको मिलान कर लेते हैं। सिमलीपाल, तो सिमलीपाल जैवमंडल जो है ये उड़ीसा में स्थित है। पचमढ़ी ये मध्य प्रदेश में, नंदा देवी मेघालय में, नोकरेक उत्तराखंड में। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन ये भी मिलान करने वाला है, भारत के राज्य और उस राज्य में सबसे ऊंची चोटी, तो तमिलनाडु में, तो तमिलनाडु में सबसे ऊंची चोटी डोडा बेट्टा चोटी। राजस्थान में, तो राजस्थान का जो है सबसे ऊंची चोटी कौन सा है? तो इसका गुरु शिखर चोटी। नागालैंड, नागालैंड का हो जाएगा सारामती चोटी। मध्य प्रदेश का धूपगढ़ चोटी, तो ऑप्शन डी इसका सही उत्तर हो जाएगा। भारत में निम्न में से किस तटीय प्रदेश में उत्तर पूर्वी मानसून से वर्षा होती है? कोरोमंडल तट में। निम्न में से भारत के किस भाग में सामान्यतया प्रवाल द्वीप पाए जाते हैं? लक्षद्वीप के निकट। बिहार में तुगलक शासन का इतिहास समझने में कौन सी रचना उपयोगी साबित होगी? तो बिहार में जो है तुगलक वंश की, तुगलक वंश के शासन का इतिहास समझने के लिए सरफुद्दीन, सरफुद्दीन यमहा मनेरी की उक्तियाँ और मनाकिबुल असफिया, तो ऑप्शन ई इसका राइट आंसर हो जाएगा। बिहार के किस जिले में हिमित वीर्य केंद्र की स्थापना की गई? पूर्णिया जिले में। हिंद महासागर रिम एसोसिएशन के बारे में निम्नलिखित कथनों में कौन सा सही नहीं है? गलत कथन को चुनना है, तो ऑप्शन ए इसका देखिए, यह एक अंतर सरकारी संगठन है जिसकी सालाना बैठक होती है, ये सही है। भारत इसका संस्थापक सदस्य है, ये भी सही है। वर्तमान में इसके 20 सदस्य हैं, तो ये गलत है क्योंकि वर्तमान में इसके 22 सदस्य हैं, तो ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के किस सत्र में पहली बार वंदे मातरम गाया गया था? अठारह सौ छियानवे ईस्वी में। पहला राजनीतिक अवसर भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अठारह सौ छियानवे सत्र था, जब बंकिम चंद्र चटर्जी द्वारा संस्कृत में रचित गीत वंदे मातरम को गाया गया था। जनगण मन के साथ इसकी समान स्थिति है। निम्नलिखित में से कौन से यूरोपीय व्यापारी बिहार के क्षेत्र में सर्वप्रथम आए? पुर्तगाली। निम्नलिखित में से किस युद्ध के पश्चात ईस्ट इंडिया कंपनी का बंगाल पर शासन स्थापित हो गया? प्लासी का युद्ध के बाद। सत्रह सौ सत्तावन ईस्वी में प्लासी के युद्ध में षड्यंत्रों के द्वारा बंगाल पर विजय प्राप्त करने के बाद कंपनी को वहां शासन का अधिकार प्राप्त हो गया। उन्नीस सौ उनतीस खुदाई खिदमतगार को किसने संगठित किया? अब्दुल गफ्फार खान ने। भारत संघ इंडियन एसोसिएशन के संस्थापक कौन थे? सुरेंद्र नाथ बनर्जी। इंडियन एसोसिएशन या भारत संघ की स्थापना अठारह सौ छिहत्तर में कलकत्ता में की गई थी। इस संस्था की स्थापना सुरेंद्र नाथ बनर्जी तथा आनंद बोस ने की तथा इसे भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का पूर्वगामी कहा गया है। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का प्रथम अधिवेशन कहाँ हुआ था? मुंबई में। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना अठारह सौ पचासी में हुई। अट्ठाईस दिसंबर से तीस दिसंबर को कांग्रेस का प्रथम अधिवेशन गोकुल दास तेजपाल संस्कृत कॉलेज मुंबई में हुआ। पहले यह पुणे में होना था, लेकिन वहां प्लेग फैलने के कारण स्थगित कर दिया गया।
मद्रास महाजन सभा की स्थापना की गई अठारह सौ चौरासी ईस्वी में। मई अठारह सौ चौरासी में एम वीरा राघवाचारी, बी आनंद, सुब्रमण्यम अय्यर एवं पी चार्लू ने मद्रास महाजन सभा का गठन किया। इस सभा का उद्देश्य स्थानीय संगठन के कार्यों को समन्वित करना था। पटना में दारुल दारुल अदल का गठन करने वाला वह व्यक्ति कौन था जिसे औरंगजेब ने शासक बनने के बाद बिहार का सूबेदार बनाया? दाऊद खान कुरैशी। राजनीतिक सुधारों को लेकर विरोध करने वाले पहले भारतीय कौन थे? राम मोहन राय। राजा राम मोहन राय को आधुनिक भारतीय समाज का जन्मदाता कहा जाता है। वे ब्राह्मण समाज के संस्थापक, भारतीय भाषाई प्रेस के प्रवर्तक, सामाजिक सुधार आंदोलन के प्रणेता तथा बंगाल में नवजागरण युग के पितामह थे। राजनीतिक सुधारों को लेकर विरोध करने वाले पहले भारतीय भी राजा राम मोहन राय ही थे। निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? तो पहला देखिए, वर्नियर सोलह सौ छियासठ ईस्वी में पटना आया, ये सही है। वर्नियर फ्रांसीसी यात्री था, ये भी सही है। वर्नियर के आगमन के समय लश्कर खान बिहार का सूबेदार था, ये भी सही है। वर्नियर ने पटना में सोडा व्यापार का उल्लेख किया, तो ये गलत है, क्योंकि बर्नियर ने पटना में नमक के व्यापार का उल्लेख किया। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन ई हो जाएगा, एक से अधिक। प्रभावती देवी किस क्षेत्र की स्वतंत्रता संग्राम सेनानी थी? पटना की। प्रभावती देवी बिहार राज्य से एक भारतीय स्वतंत्रता सेनानी थी। ये प्रसिद्ध स्वतंत्रता सेनानी और सामाजिक कार्यकर्ता जयप्रकाश नारायण की पत्नी थी। प्रभावती देवी ने पटना में महिला चरखा समिति की स्थापना की और गांधीवादी मॉडल पर चरखा चलाया। नील कृषकों की दुर्दशा पर लिखी गई पुस्तक नील दर्पण के लेखक कौन थे? दीनबंधु मित्र। किसने कहा था कांग्रेस आंदोलन न तो लोगों द्वारा प्रेरित था, न ही यह उनके द्वारा सोचा या योजनाबद्ध किया गया था? लाला लाजपत राय। लोकोत्तरवादी संप्रदाय का संबंध है बुद्ध धर्म से। ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा, बुद्ध धर्म। अष्टाध्यायी किसकी रचना है? तो ये पाणिनि की रचना है। बिहार क्षेत्र की चर्चा सर्वप्रथम किस साहित्यिक रचना में मिलती है? तो बिहार क्षेत्र की चर्चा सर्वप्रथम शतपथ ब्राह्मण साहित्य में मिलती है। ऑप्शन ई राइट आंसर हो जाएगा, इनमें कोई नहीं। निम्नलिखित में से कौन सा कथन गलत है? तो गुलजार बाग स्थित गवर्नमेंट प्रेस पहले डच फैक्ट्री थी, तो यह गलत है क्योंकि यह पहले ब्रिटिश फैक्ट्री थी। केंद्रीय पर्यावरण, वन और जलवायु परिवर्तन मंत्रालय से सर्वश्रेष्ठ प्रबंधित बाघ आरक्षित पुरस्कार प्रदान किया। सत्यमंगलम बाघ आरक्षित क्षेत्र। निम्नलिखित में से कौन सा क्रम सही है जिसमें दर्शित विकाई विकास के मापकों को प्रस्तावित किया गया? तो ये प्रति व्यक्ति आय, P Q L I, H D I, बाजार मूल्यों पर शुद्ध राष्ट्रीय उत्पाद है बाजार मूल्यों पर सकल राष्ट्रीय उत्पाद माइनस मूल्यह्रास। राष्ट्रीय आय लेखांकन में आधार वर्ष का अर्थ है जिस वर्ष की कीमतों का उपयोग वास्तविक जीडीपी की गणना के लिए किया जाता है। निम्नलिखित में से कौन सा आर्थिक विकास का प्रमुख कारक नहीं है? तकनीकीविद एवं नौकरशाह। सामाजिक विकास की तीन अवस्थाओं का सिद्धांत मूलतः किसने प्रतिपादित किया था? तो ये जो है सामाजिक विकास की तीन अवस्थाओं के सिद्धांत का प्रतिपादन अगस्ट काम्टे द्वारा किया गया था। अब वो तीन जो चरण हैं, धार्मिक चरण, आध्यात्मिक चरण और सकारात्मक चरण के माध्यम से विकसित होता है। तो ऑप्शन ई इसका राइट आंसर हो जाएगा। अस्थायी कृषि पर्माकल्चर पारंपरिक रसायन कृषि से किस तरह भिन्न है? तो पहला देखिए, अस्थायी कृषि एक धान्य कृषि पद्धति को हतोत्साहित करता है, किंतु पारंपरिक रासायनिक कृषि में एक धान्य कृषि पद्धति की प्रधानता है, तो ये सही है। इसके बाद पारंपरिक रासायनिक कृषि के कारण मुद्रा मृदा की लवणता में वृद्धि हो सकती है, किंतु इस तरह की परिघटना अस्थायी कृषि में दृष्टिगोचर नहीं होती है, तो ये भी सही है। इसके बाद तीसरा, पारंपरिक रासायनिक कृषि अर्धशुष्क क्षेत्रों में आसानी से संभव है, किंतु ऐसे क्षेत्रों में अस्थायी कृषि इतनी आसानी से संभव नहीं है, तो ये गलत है। मल्च बनाने मिल्चिंग की प्रथा अस्थायी कृषि में काफ़ी महत्वपूर्ण है, किंतु पारंपरिक रासायनिक कृषि में ऐसी प्रथा आवश्यक नहीं है, तो ये भी सही है। तो इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन बी हो जाएगा, एक, दो और चार। भारत का प्रधानमंत्री उसकी सरकार के खिलाफ अविश्वास प्रस्ताव से भाग नहीं ले सकता जब वह राज्यसभा का सदस्य हो। जब मंडल आयोग बनाया गया उस समय प्रधानमंत्री कौन थे? विश्वनाथ प्रसाद सिंह। प्लासी के युद्ध के बाद लॉर्ड क्लाइव ने किसे बिहार का उप नवाब नियुक्त किया था? मीरन को। मीर जाफर के पुत्र मीरन को लॉर्ड क्लाइव ने उप नवाब या बिहार का राज्यपाल नियुक्त किया। चौवालीसवें संविधान संशोधन के बाद कौन सा मौलिक अधिकार हटा दिया गया? संपत्ति का अधिकार। संपत्ति के अधिकार को कानूनी अधिकार उन्नीस सौ छिहत्तर में चौवालीसवें संविधान संशोधन के तहत बनाया गया। किस कुल में नर तथा मादा पुष्प एक ही पौधे पर पाए जाते हैं? कुकुरबिटेसी।
शरीर का तापक्रम कहाँ नियंत्रित होता है? हाइपोथैलेमस में। निम्न में कौन सा एंजाइम लार में पाया जाता है? टाइलिन एक एंजाइम है जो मुंह में पाए मुंह में पाई जाने वाली लार में होता है। तो ऑप्शन ई राइट आंसर हो जाएगा, इनमें कोई नहीं, क्योंकि वो एंजाइम जो है टाइलिन होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर 127, विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में बदलने वाली युक्ति है विद्युत मोटर। विद्युत मोटर एक विद्युत यांत्रिक मशीन है जो विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में बदलती है। निम्नलिखित में से कौन सा उपकरण रासायनिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करता है? बैटरी। तो ऑप्शन ई राइट आंसर हो जाएगा, इनमें कोई नहीं, क्योंकि बैटरी। निम्नलिखित में से कौन परमाणु नाभिक के अवयव है? प्रोटॉन और neutron. Next question, question number 130, जलवायु परिवर्तन और भूमि पर विशेष रिपोर्ट किसके द्वारा जारी की गई है? तो जलवायु परिवर्तन पर अंतर सरकारी पैनल के द्वारा। बिहार के बजट 2021 से 22 के अनुसार राज्य के कुल राजस्व में केंद्रीय करों से हस्तांतरित आय की हिस्सेदारी कितनी है? इकतालीस पॉइंट सात तीन प्रतिशत। बिहार के बजट 2021 से 22 के अनुसार राज्य में सर्वाधिक खर्च वाली मद कौन सी है? सामाजिक सेवाएं। इसके बाद देखिए मैथमेटिक्स का क्वेश्चन है, तो वीडियो को रोक के आराम से सॉल्व कीजिए, इसका सही उत्तर बता देता हूँ। तो ये सॉल्व करने के बाद ऑप्शन सी आएगा, ना हानि ना लाभ। 134 का राइट आंसर ऑप्शन सी होगा 50%। 135 का ऑप्शन सी होगा 60 रुपया। 136 का राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा 1 रुपया। 137 का ऑप्शन सी छः पूर्णांक दो बाई तीन प्रतिशत। एक सौ अड़तीस चौवालीस प्रतिशत वृद्धि। एक सौ उनचालीस सात रेशियो तीन। पादप जगत और प्राणी जगत की जातियों संख्या की दृष्टि से अब तक ढूंढे हुए और पहचाने हुए जीवों में सबसे अधिक संख्या है कीटों की। सबसे अधिक संख्या जो है कीटों की है। ने, नेक्स्ट क्वेश्चन, कथन ये देखिए, अमीबा विभाजन द्वारा जनन करता है, तो कथन ये सही है। कारण आर, सभी एक कोशिकीय जीव अलैंगिक विधियों से जनन करते हैं, तो ये भी सही है। तो ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा, ए और आर दोनों सही है और आर जो है ए का सही स्पष्टीकरण भी है। निम्न में से कौन सा कथन गर्म रुधिर वाले जंतु को सही रूप से परिभाषित करता है? हमेशा शरीर का तापमान एक सा बनाए रखते हैं। निम्न में से कौन सा कथन ठंडे रुधिर प्राणी को सही रूप से परिभाषित करता है? तो ये पर्यावरण में बदलाव के साथ साथ अपने शरीर का तापमान बदलने में सक्षम भी होते हैं ठंड रुधिर वाले प्राणी।
खाद्य पदार्थों के परीक्षण के लिए निम्नलिखित में से कौन सा रसायन प्रयोग किया जाता है? बेंजोइक अम्ल। बेंजोइक अम्ल जो है एरोमेटिक कार्बोक्सिलिक अम्ल है। यह हल्के रंगहीन चमकदार क्रिस्टलीय चूर्ण के रूप में प्राप्त होते हैं और इसके लवणों का खाद्य परीक्षण के रूप में प्रयोग किया जाता है। निम्न में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है? तो यहाँ पर आपको जो है गलत कथन को चुनना है। ऑप्शन ए देखिए, नील हरित शैवाल धान में पाया जाता है, ये सही है। राइजोबियम लेग्यूमिनिरे लेग्यूमिनिरेसम, तो ये मटर। एजिटोबैक्टर गेहूं, तो ये जो है सही है। एजोला मक्का, तो ये जो है गलत है। एजोला जो है ये मक्का की फसल में नत्रजन स्थिरीकरण के कारण उपयुक्त जो है नहीं होता है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा, क्योंकि गलत को ही चुनना है आपको। आवृत्ति को मापा जाता है, हर्ट्ज में मापा जाता है। निम्न में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है? पहला देखिए, ओडोमीटर वाहनों के पहियों द्वारा तय की गई दूरी मापने का यंत्र है, सही है। ओडोमीटर विद्युत चुंबकीय तरंगों की आवृत्ति मापने का यंत्र है, ये भी सही है। इसके बाद ऑडियोमीटर ध्वनि तीव्रता का मापक युक्ति, ये भी सही है। अमीटर, एम मीटर जो है ये विद्युत शक्ति मापक यंत्र है, तो ये जो है गलत है, क्योंकि एम मीटर विद्युत धारा के मापन के लिए प्रयुक्त किया जाता है। तो ऑप्शन डी राइट आंसर हो जाएगा इसका। पर्यावरण किससे बनता है? तो पर्यावरण जो है जैव घटकों से, भू आकृतिक घटकों से और जैविक घटकों से, ये सभी से बनते हैं। तो ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा, उपर्युक्त सभी से। प्रतिशत अधिकतम वन क्षेत्र है मिजोरम में। ग्रीन हाउस गैसों में मुख्य घटक होता है, तो ग्रीन हाउस इफेक्ट या हरित गृह प्रभाव एक प्राकृतिक प्रक्रिया है जिसके द्वारा किसी ग्रह या उपग्रह के वातावरण में मौजूद कुछ गैसें वातावरण के तापमान में अपेक्षाकृत अधिक वृद्धि कर देती है। इन्हें ग्रीन हाउस गैस कहा जाता है और इनमें carbon dioxide, methane, nitrous oxide ये सभी होते हैं। तो ऑप्शन ई इसका राइट आंसर हो जाएगा, एक से अधिक। तो दोस्तों आज के वीडियो में सेट 11 कंप्लीट हो गया। सेट 10 तक का वीडियो चैनल पर अपलोड है, लिंक डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। तो दोस्तों कैसा लगा ये वीडियो कमेंट करके ज़रूर बताइए। क्या वीडियो आपको अच्छा लगा या लगता है कि ये वीडियो आपके साथ साथ आपके उन फ्रेंड्स को भी हेल्प कर सकता है, तो अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। अगर कोई डाउट है या कोई सवाल है तो कमेंट सेक्शन में लिखिए, मैं कोशिश करूंगा जल्दी रिप्लाई करने का। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में सेट 12 के साथ। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।